Hello friends, CKD stock market news channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। और आज का वीडियो दो लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, जो लोग डायरेक्टली स्टॉक्स को खरीद बेच करते हैं या वो लोग जो लोग mutual fund के माध्यम से शेयर मार्केट में पैसे लगाते हैं। तो बात करेंगे वन बाय वन करके। तो देखिए सबसे पहले 25 तारीख को क्या हुआ, 25 तारीख को क्या हुआ। निफ्टी 50 देखिए 19,122 पर क्लोज हो गया, एक सौ उनसठ पॉइंट गिरा। कई सारे इन्वेस्टर आपको कहते हुए देखने को मिल जाएंगे या टीवी चैनल्स पर भी कहते हुए देखने को मिल जाएंगे कि लार्ज कैप में इन्वेस्ट करो, लार्ज कैप में इन्वेस्ट करो, क्योंकि लार्ज कैप कम, कम गिरता है as compare to small cap. पर यहाँ पर तो 25 तारीख के दिन तो इतिहास रच गया कि लार्ज कैप सबसे ज़्यादा गिरा। देखिए आप यहाँ से निफ्टी 50 देखिए कितना परसेंट गिरा, point eight three percent. Nifty bank देखो पॉइंट सेवन फोर परसेंट। अब निफ्टी 50 से क्या मतलब हुआ कि जो लोग, जो लोग लार्ज कैप शेयर्स में खरीदते हैं या लार्ज कैप कैटेगरी के जिनके पास mutual fund है तो सबसे ज़्यादा उन्हीं का गिर गया, ठीक है। सबसे ज़्यादा लार्ज कैप कैटेगरी के mutual funds गिरे। तो यहाँ पर आपको lumpsum करने के लिए विचार करना चाहिए। कब करना चाहिए इसका बात मैं बाद में बात करूंगा। आपको करना क्या क्या है ये चीज़ आप बस नोट करते जाइए। निफ्टी 50 मतलब लार्ज कैप गिरा है। लार्ज कैप कैटेगरी के जो भी लोग mutual funds रखे थे, जैसे कि balance advantage fund, multi cap category के mutual funds, focused fund, flexi cap category के फंड्स, ठीक है। इसके साथ साथ डायरेक्टली जो लार्ज कैप या ब्लू चिप कैटेगरी के mutual funds हैं वहां पर lumpsum करने का सही वक्त आ गया है। निफ्टी बैंक जिनके पास, जिनके पास किस कैटेगरी के mutual funds हैं, बैंकिंग एंड फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर जिन्होंने पैसा डाल रखा है वो लोग इन्वेस्ट करने का वक्त सही ले सकते हैं। कई सारे इन्वेस्टर्स के पास मिड कैप कैटेगरी के mutual funds होंगे, ठीक है, मिड कैप कैटेगरी के mutual funds होंगे। और काफ़ी सारे जो मिड कैप कैटेगरी के mutual funds हैं वो निफ्टी मिड कैप 100 को फॉलो करते हैं, बेंचमार्क को। तो देखिए पॉइंट सिक्स फाइव परसेंट ये गिर गया है और तीन चार, तीन चार अगर मैं दिनों से बात करूं पास्ट में तो बहुत अच्छा गिर गया ये भी। तो यहाँ पर भी lumpsum करने का वक्त आ गया है। इसके साथ साथ कई सारे इन्वेस्टर्स के पास Nifty next 50 index fund direct खरीद लेते हैं, या कई सारे लोग सेंसेक्स बीज या निफ्टी बीज या ईटीएफ में पैसा डाल देते हैं या इंडेक्स फंड में पैसा डाल देते हैं, या आपके पास निफ्टी नेक्स्ट 50 देखिए कितना गिर गया, पॉइंट सिक्स वन परसेंट। तो निफ्टी नेक्स्ट 50 जिसके पास भी इंडेक्स फंड है वो lumpsum कर सकता है यहाँ से। इसके साथ साथ देखिए निफ्टी स्मॉल कैप 100 कई सारे म्यूचुअल, अ, mutual fund holders के पास स्मॉल कैप कैटेगरी के mutual funds लिए होते हैं। अगर आपके पास कोई भी ऐसा mutual fund है जिसका बेंचमार्क स्मॉल कैप कैटेगरी में निफ्टी स्मॉल कैप 100 है, पॉइंट टू फोर परसेंट गिरा, तो यहाँ पर अगर आप lumpsum इस समय नहीं करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। इसके साथ साथ कई सारे इन्वेस्टर्स, बहुत सारे इन्वेस्टर्स टेक्नोलॉजी फंड लेते हैं। टेक्नोलॉजी फंड देखेंगे अगर आप तो निफ्टी आईटी देखो 1.03% गिर गया। तो जिनके पास टेक्नोलॉजी, जिनके पास टेक्नोलॉजी mutual funds हैं टेक्नोलॉजी कैटेगरी में, जैसे कि Tata digital India fund, SBI का digital India fund, Aditya Birla Sun Life का digital India fund, ICICI Prudential का टेक्नोलॉजी फंड, जिनके पास ये कैटेगरी के mutual funds हैं तो वो भी lumpsum कर सकते हैं, उसका भी वक्त आ चुका है। इसके साथ साथ कई सारे इन्वेस्टर्स रेलवे स्टॉक्स के अंदर इन्वेस्ट करते हैं, तो रेलवे स्टॉक बहुत ज़्यादा करेक्ट हो चुके हैं। इसके साथ साथ, अ, हमारे जो प्राइम मिनिस्ट्री है, पीएमओ ऑफिस है, या हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हों, उन्होंने बिल्कुल कह रखा है और उनका इंस्टेंस बिल्कुल क्लियर है कि हमास और इसराइल में जो कुछ भी हो रहा है उसका इम्पैक्ट जो आईमैक जो प्रोजेक्ट बन रहा है, इंडिया, इंडियन इकोनॉमिक कॉरिडोर जो बन रहा है, यूरोपियन इकोनॉमिक कॉरिडोर, तो उस पर इस प्रोजेक्ट का कोई भी इम्पैक्ट नहीं आएगा। यानी कि हम हम सऊदी अरेबिया तक तो अपनी जो रेलवे लाइन्स हैं, जो करीब करीब तीन लाख करोड़ का प्रोजेक्ट है, वो तो कंप्लीट करेंगे ही करेंगे। इसका मतलब है आपके पास जितने भी रेलवे से रिलेटेड म्यूचुअल शेयर्स हैं, जैसे कि इरकॉन हो गया आईआरएफसी हो गया आरवीएनएल हो गया, ठीक है आईआरसीटीसी हो गया, और इसके साथ साथ इरकॉन हो गया, ठीक तो ये जितने भी शेयर्स हैं, इन पर डेफिनेटली हर 10 परसेंट के गिरावट पे पैसे डालते जाओ। इसके कई सारे इन्वेस्टर्स के पास फार्मा सेक्टर से रिलेटेड Mutual Funds होते हैं, फार्मा जैसे कि फार्मा एंड हेल्थ केयर और डायग्नोस्टिक से रिलेटेड Mutual Funds हैं, कई सारे इन्वेस्टर थीम बेस्ड में जब इन्वेस्ट करते हैं, ठीक है, तो उनके पास सही वक्त आ गया क्योंकि पॉइंट सेवन फाइव परसेंट ये भी गिर गया, यहाँ पर भी सही वक्त है कि lumpsum किया जाए। इसके साथ साथ कई सारे इन्वेस्टर्स जो हैं स्मॉल कैप कैटेगरी के Mutual Funds लेके रख लेते हैं और जो उनका स्मॉल कैप कैटेगरी का म्यूचुअल फंड है वो जो बेंचमार्क है वो बेंचमार्क फॉलो करता है, क्या कौन सा बेंचमार्क, निफ्टी स्मॉल कैप 250। मैक्सिमम जो स्मॉल कैप कैटेगरी के Mutual Funds जो भी लेके रखे हुए हैं उनका बेंचमार्क होता है निफ्टी स्मॉल कैप 250। तो ये देखिए ये इंडेक्स पॉइंट सिक्स फोर परसेंट गिर गया। तो यहाँ पर भी बिल्कुल सही वक्त आ गया है कि भाई lumpsum किया जाए। यानी कि आप एक चीज देख चुके होंगे, चाहे स्मॉल कैप हो, मिड कैप हो, लार्ज कैप हो, फ्लेक्सी कैप हो, हाइब्रिड हो, मल्टी कैप हो, मल्टी एसेट एलोकेशन फंड हो, बैलेंस एडवांटेज फंड हो, कोई भी थीम बेस्ड हो। अब जब थीम बेस्ड की बात चल रही है, चाहे वो टेक्नोलॉजी फंड हो, चाहे वो हेल्थ केयर फंड हो, चाहे वो मेटल्स एंड माइनिंग फंड हो, चाहे वो हेल्थ केयर फंड हो, चाहे वो फिर ट्रांसपोर्ट एंड लॉजिस्टिक कैटेगरी का Mutual Fund हो, तो हर जगह एक अपॉर्चुनिटी एक अपॉर्चुनिटी खड़ी हो गई है कि भाई साहब lumpsum किया जाए। अब देख लेते हैं कि कब lumpsum करना चाहिए। अब आप ये देखिए, जब तक मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ बारह बजे, बारह बज के दस मिनट, रात के बारह बज के दस मिनट पे मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ये सुबह आपको आठ पैंतालीस पर मिल जाएगा, ठीक है। अब तब तक देखिए अमेरिकन मार्केट के हालात क्या हैं। हालात ये हैं कि डाउ जोन्स देखिए तैंतीस हज़ार तैंतीस पर चल रहा है, पॉइंट थ्री थ्री परसेंट का डाउ जोन्स चल रहा है। थ्री मेरा लकी नंबर है तो कुछ ना कुछ अच्छा जरूर होगा। अच्छा यही है कि भाई मार्केट गिरा दो नीचे, कोई दिक्कत नहीं है। नेस्डेक देखिए बारह हज़ार आठ सौ चवालीस पर आ गया, यानी कि two point two five percent Nasdaq भी गिर गया। इससे पहले 303 पॉइंट गिर गया था, अभी दो सौ पचानवे पॉइंट ही गिरा है। होप सो कि जब तक ये मार्केट बंद होगा तब तक होप सो कि ये पूरा पूरा तीन परसेंट गिर जाए। मैं तो चाहता ही हूँ तीन परसेंट गिर जाए, कोई दिक्कत नहीं है। क्योंकि भाई देखिए, अगर आपको मार्केट का हिस्ट्री पता है किस तरीके से चलता है शेयर मार्केट का, अगर हिस्ट्री पता है पास्ट में, तो आपको एक चीज बिल्कुल डर नहीं लगेगा, बल्कि हर गिरावट पे या तो आप शांति से, अगर पैसा नहीं है तो शांति से बैठ के मजे लोगे मार्केट के, अगर आपके पास पैसा पड़ा है, थोड़ा सा भी पैसा पड़ा है, तो आप lumpsum करने की चेष्टा करोगे। अब देखिए अमेरिकन मार्केट कितना गिरा है, 2.23%। तो ऐसा ही एक्सपेक्टेशन ये है कि निफ्टी फिफ्टी आपका, निफ्टी फिफ्टी आपका दो ढाई परसेंट तक गिर सकता है। कब गिर सकता है? जब मार्केट खुल जाएगा। दो ढाई परसेंट बहुत ज़्यादा बोल दिया, वैसे शायद ना गिरे तो अच्छी बात है। वैसे अगर गिर गया, अगर गिर गया बाई चांस, तो आप ये मान के चलिए 18,800 पर आपने जितना भी पैसा lumpsum करने के लिए रखा था, अब देखिए एक तारीख पास में ही है, तो जिनका भी एसआईपी चल रहा है तो वो टाइमली, टाइमली और कंसिस्टेंसी के साथ एसआईपी को बिल्कुल बंद मत करना, क्योंकि इसी समय के लिए आपने एसआईपी स्टार्ट करी थी। आपने एसआईपी उस वक्त के लिए स्टार्ट नहीं करी थी जब share market all time high पे हो, आपने एसआईपी इस वक्त के लिए स्टार्ट करी थी कि जब share market all time low पर हो, तो ये वही वक्त है। तो एसआईपी आपको बिल्कुल बंद नहीं करना है, क्योंकि नीचे से आपको यूनिट मिल जाएंगे, नंबर एक चीज। नंबर दूसरी चीज ये है कि lumpsum करने के लिए कई सारे इन्वेस्टर्स को मैं जानता हूं, कोई एक लाख रुपए रखे था, कोई पचास हजार रुपए रखे था, कोई कितना रुपए रखे था।
इवन मैं बात करके चल रहा हूँ, अगर आपके पास दस हज़ार रुपये भी lumpsum करने के लिए रखे थे आपने अपने पास, या पाँच हज़ार रुपये आपने अपने पास lumpsum करने के लिए रखे थे, तो किस तरीके से उसको इन्वेस्ट करना चाहिए, आप बहुत ध्यान से सुनना। देखिए किस तरीके से इन्वेस्ट करना चाहिए। अट्ठारह हज़ार आठ सौ निफ्टी फिफ्टी, आपके पास कोई भी फंड है, स्मॉल कैप है, मिड कैप है, लार्ज कैप है, फ्लेक्सी कैप है, कोई भी कैटेगरी, कोई दिक्कत नहीं है। आप केवल निफ्टी फिफ्टी पर ध्यान रखना, जैसे ही ये अठारह हज़ार आठ सौ पर आ जाए तो आपको अपने lumpsum की एक इंस्टॉलमेंट डाल देनी है। यानी कि अगर आपके पास दस हज़ार रुपये हैं तो सबसे पहले उस दस हज़ार रुपये को तोड़ दो पाँच भाग में। तो दस हज़ार रुपये आपने पांच भाग में तोड़ दिए, यानी कि दो दो हज़ार रुपये हो गए। अगर आपके पास एक लाख रुपए है तो उसको पांच भाग में तोड़ेंगे तो बीस बीस हज़ार रुपये हो गए। अगर आपके पास पचास हज़ार रुपये lumpsum करने के लिए है, उसको पांच भाग में तोड़ेंगे तो पाँच पाँच हज़ार रुपये हो गए। तो किस तरीके से इन्वेस्ट करना है ये आप ये देखिए, आप एक बार में कोई भी रकम मत डाल देना शेयर मार्केट के अंदर। कई बार इन्वेस्टर ये सोचता है कि भाई एक साथ पैसा डाल दो, कोई पता लगा कल मार्केट ऊपर हो गया तो तो अब भाई अगर अगर भाई अगर कल मार्केट ऊपर हो गया तो सिंपल है, आपका पैसा फिक्स डिपॉजिट में डाल दो। मैं कहता हूँ फिक्स डिपॉजिट में डाल दो, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि ऑलरेडी आप ऑलरेडी इन्वेस्टेड हो मार्केट में, ठीक। lumpsum तो वही लोग कर रहे हैं ना जो लोग जो लोग मार्केट में जिनका mutual fund या जिनका शेयर लगा था वो नीचे गिर गया है, इस वजह से तो lumpsum करना है। जब मार्केट ऊपर आ जाएगा तो शांति से फिक्स डिपॉजिट में अपने पैसे को डाल दो, वो ज़्यादा सेफ रहेगा। अब देखिए क्या करना है, पांच भाग में आपने अपने पैसे को तोड़ लिया, उसके बाद बिल्कुल एग्जैक्ट यही करना है, पांच भाग में पैसे को तोड़ लेना, ठीक। अब एग्जाम्पल के तौर पे कि कोई बंदा पचास हज़ार रुपये से lumpsum करना चाहता है, उसके पास पांच भाग में अगर तोड़ देगा तो यानी कि दस दस हज़ार रुपये उसके हाथ में आ जाएगा, ठीक। तो दस हज़ार रुपये की एक इंस्टॉलमेंट आपको डाल देनी है कब, जब अट्ठारह हज़ार आठ सौ पर ये निफ्टी फिफ्टी दिखे। अगर ना दिखे तो भाई सिंपल है, पैसे को अपने फिक्स डिपॉजिट में रखना, कोई दिक्कत नहीं है मार्केट में डालने की, ठीक है। ऑलरेडी आपका पैसा लगा हुआ है, डेफिनेटली अगर मार्केट गिरेगा नहीं इसका मतलब मार्केट ऊपर चलेगा, जब मार्केट ऊपर चला चलेगा तो आपका प्रॉफिट तो वैसे भी बन रहा होगा। तो सबसे पहला क्या करना, काम करना है, एक इंस्टॉलमेंट दस हज़ार रुपये की आपको डाल देनी है अठारह हज़ार आठ सौ पे, ये आपके पास जितना भी पैसा है। दूसरी इंस्टॉलमेंट आपको डालनी है जब निफ्टी फिफ्टी, ये जो निफ्टी फिफ्टी आपको दिख रहा है ना, जब ये निफ्टी फिफ्टी अट्ठारह हज़ार पाँच सौ पर आ जाए तो टोटल आपका बीस हज़ार रुपये चला गया, यानी कि दो इंस्टॉलमेंट हो गए। अब क्या होगा, मार्केट लगातार नीचे बिल्कुल, बिल्कुल स्विंग की तरह बिल्कुल नीचे नहीं आएगा। इसके बाद मार्केट पॉजिटिव भी होगा, तो चुपचाप जैसे पॉजिटिव हो वैसे वैसे आपका एनएवी भी ऑलमोस्ट आपका जो नेट एसेट वैल्यू है वो भी एवरेज हो गया होगा नीचे से, तो ऊपर चल के जो भी रिटर्न मिले लेते रहना। इसके बाद मार्केट दिवाली के आसपास भी गिरेगा, या तो वो धनतेरस पे गिरेगा या दिवाली वाले दिन गिरेगा, ठीक। हालांकि दिवाली वाले दिन तो मुहूर्त ट्रेडिंग होती है, तो उसके आसपास जरूर गिरेगा, और ना केवल ना केवल गिरेगा नवंबर में, बल्कि आप ये मान के चलना तीन से चार परसेंट का क्रैश आएगा। अब वो चाहे वापस से मार्केट उन्नीस हज़ार दो सौ पचास पे चला जाए या उन्नीस हज़ार पाँच सौ पर चला जाए, तो जब भी जाए तो नवंबर में दो ढाई तीन परसेंट गिरेगा। तो एक इंस्टॉलमेंट नवंबर में डाल देनी है और एक इंस्टॉलमेंट कब गिरेगा मार्केट, पच्चीस दिसंबर के आसपास गिरेगा, क्योंकि पच्चीस दिसंबर अमेरिका में जो क्रिसमस डे होता है बहुत बड़ा फेस्टिवल होता है उनका, जस्ट लाइक दिवाली होती है वहां पर, ठीक। तो वो लोग भी पैसा खर्चा करने के लिए मार्केट से पैसा निकालते हैं, इस वजह से क्रिसमस डे के आसपास मार्केट गिरता है और बड़ा क्रैश आता है। तो एक इंस्टॉलमेंट आपको वहां डाल देनी है। तो टोटल कितनी इंस्टॉलमेंट हो गई आपकी, चार इंस्टॉलमेंट हो गई। एक इंस्टॉलमेंट कब डाल देनी है आपको, जनवरी 2024 में। जनवरी 2024 में कब डालनी है? बजट के एक फरवरी को बजट आएगा और एक फरवरी के बजट के चार पाँच छः सात दिन पहले, यानी कि छब्बीस जनवरी के आसपास, वहाँ भी मार्केट पेल के गिरता है। शायद इस बार ना गिरे क्योंकि 22 या शायद 24 को राम मंदिर का इनॉग्रेशन है उत्तर प्रदेश में, तो शायद इस वजह से मार्केट को पॉजिटिव हो जाए, कहो राम जी की कृपा हो जाए, कहो मार्केट पॉजिटिव हो जाए। पॉजिटिव हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, जो पांचवी इंस्टॉलमेंट है उसको फिक्स एफ डी के अंदर डाल देना। अगर मार्केट गिर गया, अगर मार्केट तेईस, चौबीस या छब्बीस जनवरी के आसपास मार्केट गिरता है तो एक इंस्टॉलमेंट वहां डाल देना। इसके बाद हर हर महादेव जय माता दी बोलना और पैसे को पड़े रहने देना। मार्केट गिरे, ऊपर आए, नीचे आए, कुछ भी नहीं करना, छेड़ना ही नहीं है, ठीक। अगर आपके पास पैसा है तो अगर आपके पास पैसा है तो सिंपल है, उसके बाद भी डिप्लॉय करना, हर गिरावट में डिप्लॉय करो। मजे आपको कब देखने को मिलेंगे? एक फरवरी को जब बजट आएगा, और डेफिनेटली बजट अच्छा आएगा। रेलवे के स्टॉक्स जितने भी हैं खूब पेल के चलते हैं बजट वाले दिन, क्योंकि रेलवे का बजट अलग से अनाउंस किया जाता है, ठीक। बजट आपको खूब बढ़िया देखने को मिलेगा। इसके बाद जब प्राइम मिनिस्टर के चूंकि अगले साल इलेक्शन भी हैं और ये सबको पता है कि रूलिंग पार्टी सेम दोबारा आएगी, तो अगर रूलिंग पार्टी जब दोबारा आती है तो शेयर मार्केट यकीन मानना बहुत तेजी से ऊपर चलता है। साथ ही साथ फॉरेन का इन्फ्लो भी हो जाएगा और जेपी मॉर्गन चेस की जो इंडिया के अंदर एंट्री है वो भी अगले साल जून में हो जाएगी। तो यानी कि जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, जो आज आप ये पचास साठ हज़ार रुपये, एक लाख रुपये जो भी आप इन्वेस्ट कर रहे हो, यकीन मानना अगले साल तक बहुत अच्छा रिटर्न आपके पॉकेट में डाल के दे जा पाएंगे। तो इस तरीके से पूरा अगर आप Investment करेंगे तो बहुत अच्छा पैसा मार्केट में बना के ले जा पाएंगे। अब बात करते हैं जिनके पास पैसा नहीं है पर एटलीस्ट कुछ ना कुछ करके उन्होंने पैसा डाल दिया था। मैं बता रहा हूं मेरे भाई, अगर आपके पास पैसा नहीं है तो बिल्कुल शांति से बैठे रहो, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। स्पेशली अगर आपको बेचना ही है तो अभी मत बेचना, अगले साल मार्च, अप्रैल, मई, जून में बेच लेना, जब share market all time high पे वापस जाए। तो डेफिनेटली क्योंकि निफ्टी पच्चीस तीस हज़ार वापस से चला जाएगा अगले साल तक, ठीक, अगले साल तक चला जाएगा, तो तब बेच लेना। गिरावट में कभी भी कुछ भी नहीं बेचना है, चाहे आपको लॉस हो चाहे आपको प्रॉफिट हो, गिरावट में नहीं बेचना है। बेचना है तो पॉजिटिव मार्केट में ही बेचना आप, ठीक है। आप जान लेते हैं कि किन किन रीजन की वजह से, थोड़ा सा स्टाइल भी तो मारनी है मुझे, तो अब जान लेते हैं किन किन रीजन की वजह से मार्केट गिर रहा है। पहला रीज़न जो बड़े-बड़े दिग्गज बता रहे हैं वो तो यही कह रहे हैं कि प्रॉफिट बुकिंग चल रही है हायर लेवल से, हायर लेवल से प्रॉफिट बुकिंग चल रही है। चलिए बहुत अच्छी बात। साथ ही साथ कुछ दिग्गज ये भी कह रहे हैं कि Indian stock market today witnessed some buying interest as 10 year US Treasury yield had retraced from 16 year high levels and had came below 5% level. कुछ लोग ये, ये कह रहे हैं कि यूएस वगैरह के जो ट्रेजरी बॉन्ड्स वगैरह होते हैं उनमें इन्वेस्टर्स ललायत हो गए हैं आपके पैसे डालने के लिए। चलिए वो भी अच्छी बात है। इसके बाद देखिए इजराइल हमास वार का भी कुछ लोग आपको देंगे कि भाई इजराइल और हमास जो वार है उसका भी थोड़े से इम्पैक्ट हो सकते हैं मार्केट में, तो इस वजह से भी मार्केट गिर रहा है। पर जिस दिन वॉर स्टार्ट हुई उस दिन मार्केट पॉजिटिव था। अब कुछ लोग ये भी कहते हैं कि भाई यूएस डॉलर बढ़ रहा है, यानी कि तिरासी रुपये उन्नीस पैसे के आसपास यूएस डॉलर आ गया है as compare to Indian currency. तो देखिए इसकी वजह से भी मार्केट गिर रहा है। चलिए ये भी देख लेते हैं।
साथ ही साथ कुछ लोग आपको ये भी बताएंगे कि राइजिंग इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, तो ये भी स्टाइल मारने के लिए अच्छा पॉइंट है। फिर इसके बाद सबसे बड़ा लॉजिक जो इन्वेस्टर जनरली या बड़े-बड़े दिग्गज देंगे मार्केट के सलाहकार, वो बताएंगे कि फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स की सेलिंग चल रही है। इस बार एक नया लॉजिक मुझे और भी देखने को मिला कि वीक क्वार्टर टू के रिजल्ट्स चल रहे हैं इस समय, जो ये अप्रैल, अप्रैल मई जून का एक क्वार्टर होता है, दूसरा क्वार्टर जुलाई अगस्त सितंबर का चलता है, तो यही दूसरा क्वार्टर के रिजल्ट्स आ रहे हैं और रिजल्ट्स खराब आ रहे हैं। इन्फोसिस के भी खराब आए, बाकी कंपनीज के भी खराब रिजल्ट आ रहे हैं, तो इसकी वजह से मार्केट गिरा। तो जितने मैंने आपको पॉइंट ऊपर से बताए हैं, इन लॉजिक की वजह से शेयर मार्केट गिर रहा है, ऐसा दिग्गज का मानना है। जहां तक मैं देख पा रहा हूं तो क्रूड ऑयल, क्रूड ऑयल का आप रेट देखो, यहां पर क्रूड ऑयल का आप रेट देखिए कितना 1.32% अप है। सुबह ये नेगेटिव में था और उसके बाद अचानक से ये 1.32% अप हो गया, मतलब ऊपर चला गया। नेचुरल गैस भी ऊपर चली गई, सोना 0.44% ऊपर है और इसके साथ साथ चांदी देखिए गिरा हुआ है। इसके साथ साथ आप यूएस डॉलर देखिए तिरासी रुपये अट्ठारह पैसे का यूएस डॉलर टू आईएनआर चल रहा है, ठीक है, तिरासी रुपये अट्ठारह पैसे का। तो देखिए आपको लॉजिक तो शेयर मार्केट में गिरने के तमाम मिल जाएंगे, क्योंकि किसी ना किसी लॉजिक की वजह से ही मार्केट गिरता है, चाहे वो बॉन्ड का लॉजिक हो, चाहे वो इन्फ्लेशन का रीजन हो, चाहे वो प्रॉफिट बुकिंग का रीजन हो, कुछ भी लॉजिक मिलेगा। पर मैं आपको एक स्टैंडर्ड पॉइंट बता देता हूं जो मैं पिछले 2020 के बाद से जो मार्केट के अंदर, 2020 से पहले मार्केट कुछ अलग लॉजिक की वजह से गिरता था और 2020 के बाद से दुनिया बिल्कुल एकदम से चेंज हो गई है। तो मार्केट के अंदर भी बहुत सारे चेंजमेंट आए हैं कि जब जब ये दिवाली के आसपास शेयर मार्केट गिरता ही गिरता है, क्योंकि देखिए दिवाली पे बहुत ज़्यादा खरीदारी चलती है, इकोनॉमी तो पैसा, इकोनॉमी के अंदर तो पैसा एक लिमिटेड है ना। तो जब शेयर मार्केट से दिवाली के अंदर देखिए बिग बिलियन डे सेल चला, इसके बाद बिग दशहरा सेल चला, बिग दिवाली सेल भी आएगा, इसके बाद अमेजोन से सेल भी थी, मीशो की भी सेल थी, तमाम सेल आई। तो पैसा कहाँ से लोग खर्चा कर रहे हैं और मार्केट में भी भीड़ भाड़ बहुत ज़्यादा है, पैसा कहाँ से निकलता है? इसीलिए बोलते हैं शेयर मार्केट से ही पैसा निकलता है। और वहाँ दिसंबर में कब गिरता है? जब उनका 25 दिसंबर आता है। तो ये सारे लॉजिक हैं। शेयर मार्केट से सिंपल सी बात है, पैसा निकल रहा है, इसकी वजह से मार्केट गिर रहा है। और उसके बाद वही जनवरी फरवरी के बाद सारे, वो होली के बाद सारे फेस्टिवल ऑलमोस्ट खत्म हो जाते हैं, फिर से मार्केट के अंदर शेयर, शेयर मार्केट के अंदर पैसा आने लगता है। फिर उसके बाद जून जुलाई अगस्त सितंबर बढ़िया 3-4 महीने में आपको पेल के बहुत बढ़िया रिटर्न देते हुए देखने को मिलता है। तो ये लॉजिक है। आपको क्या करना है, ये एक आपदा है, इसको अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट कर देना है। सिंपल सी बात समझो मेरे भाई, डरना बिल्कुल नहीं। वीडियो कोई कितने भी बनाएगा कि शेयर मार्केट यहाँ चला जाएगा, शेयर मार्केट वहाँ चला जाएगा, शेयर मार्केट कहीं नहीं जाएगा, शेयर मार्केट सिंपल है, यहीं रहने वाला है। बस आप कोशिश कीजिए। कई बार इन्वेस्टर कहता है यार काश मैं 2002 में वापस चला जाऊं, ईश्वर मुझे रात में सपने में आए, बस ये कह दे कि बेटा कहाँ जाना चाहते हो, हम कहते हैं भाई 2002 में भेज दो, और हम वहाँ पे टाइटन में पैसा डाल के चले आए या किसी भी mutual fund के अंदर पैसा डाल के चले आए 2002 में। पर मेरे भाई देखिए, आप भगवान आपसे यही कहेगा कि आपको पीछे जाना ही क्यों है, आज आप पैसे डालो ना, आज पैसे डालो और उसके बाद जस्ट ज़्यादा नहीं 20 साल आगे हम आपको लेके चलेंगे। ऑलरेडी आज आप 20 साल पुराने हो जाओगे, सिंपल सी बात है। तो वो वही आज का समय है। यकीन मानना पास्ट में जितनी भी ऊंचाई पे किसी ने भी mutual fund या किसी ने शेयर में पैसे डाले होंगे, आज के डेट पे हर कंडीशन में वो पॉजिटिव ही होगा।
इसी वजह से मैं आपसे बार बार बोल रहा हूँ कि अगर आपके पास पैसा नहीं है तो सिंपल है, चुपचाप देखते रहो। अगर आपका नज़रिया लॉन्ग टर्म Investment का है तो चुपचाप बैठ के मजे लो, शेयर मार्केट इसी तरीके से चलता है। हर हर महादेव, अयप्पा शरणम, हरि शरणम। कोई आपका डाउट है तो सिंपल है, कमेंट बॉक्स में रखिए और मैं उसको कल फिर इनकॉर्पोरेट करने की चेष्टा करूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद।